हेलो बच्चों, let's read this given question. So the given question says that a balloon of mass m is rising up with an acceleration a. तो देखिए बच्चों, क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है कि हमारे पास एक बलून है जिसका मास m है, वो ऊपर की तरफ जा रहा है acceleration a से। अब उसके लिए हमारे पास चार ऑप्शन गिवन है। तो पहला ऑप्शन देखिए क्या बोला गया है, the upthrust on the balloon is m और जी प्लस ए, मतलब ऊपर की तरफ जो फोर्स लग रहा है उसकी वैल्यू क्या रहेगी, एम जी प्लस ए। सेकेंड में बोला गया है कि उसी upthrust की वैल्यू क्या रहेगी, एम ए रहेगी। अब थर्ड ऑप्शन पढ़ते हैं, हमें बोला गया है M A by two A plus G. ये क्या रहेगा, मान लीजिए अगर बलून का टोटल मास क्या है एम, उसमें से अगर हम कुछ मास निकाल लेते हैं सो that कि हमें acceleration डबल मिल जाए, तो वो जो मास हम निकाल रहे हैं, जो रिमूव कर रहे हैं, उस मास की वैल्यू हमें सी ऑप्शन में दी है। और वैसे ही सेम डी ऑप्शन में भी वही दिया है, बस मास की वैल्यू डिफरेंट दी है। मतलब हमें इस क्वेश्चन में दो चीज़ें फाइंड आउट करनी है कि upthrust की वैल्यू क्या रहेगी और दूसरा क्योंकि हमें acceleration डबल चाहिए तो कितना मास रिमूव करना होगा, तो उस मास की भी वैल्यू हमें चाहिए होगी। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमारा की कंसेप्ट देख लेते हैं। Key concept to solve this question क्या रहेगा, न्यूटन सेकेंड लॉ। अब न्यूटन सेकेंड लॉ क्यों ले रहे हैं हम, क्योंकि न्यूटन सेकेंड लॉ के हिसाब से क्या होता है, F is equals to होता है m इंटू ए। क्योंकि हमें upthrust मतलब क्या है, फोर्स फाइंड आउट करना था, इसीलिए हम न्यूटन सेकेंड लॉ का यूज करेंगे। अब देखिए क्या बोला गया है कि बलून है जो ऊपर जा रहा है, तो मान लीजिए ये जो बलून है इसे, इसका मास क्या है, m है, ये ऊपर जा रहा है, इसका acceleration क्या है, a है। तो क्या होगा, यहाँ पे फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा और जो mg है वो नीचे की तरफ एक्ट करेगा। ये आप मान सकते हैं ड्रैग फोर्स की बात कर रहे हैं हम, तो या upthrust आप कंसीडर कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम इक्वेशन लिखते हैं फर्स्ट केस के लिए तो क्या आ जाएगा, F minus M G is equals to क्या होगा, m इंटू ए, क्योंकि ये F net is equals to m into A net रहता है। तो यहाँ पे ये दोनों फोर्स का जो है ये अपोजिट डायरेक्शन में है, तो इनको सॉल्व करके जो हमें फाइनल फोर्स मिलेगा वो किसके इक्वल रहेगा, m इंटू ए के। तो क्योंकि हमें यहाँ पे F की वैल्यू फाइंड आउट करनी है इसकी, तो यहाँ से हम F is equals to क्या लिख सकते हैं, m a plus m g. अब देख सकते हैं कि m कॉमन निकल रहा है तो m को कॉमन निकाल लेते हैं और a प्लस जी तो ये हमारा ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आ गया, मतलब बी ऑटोमेटिकली रॉन्ग हो गया क्योंकि बी में क्या बोला है, एम ए वैल्यू है, तो बी ऑप्शन रॉन्ग है और ए ऑप्शन सही है। अब हमें सी और डी में से भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा। तो सी और डी में क्या है कि हमें मास की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो फिर से हम बलून को कंसिडर कर लेते हैं और मान लेते हैं कि अब इसका मास क्या है, m माइनस एम डैश है। तो एम डैश की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, पर इस समय acceleration क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो इस तरीके से अब देखिए नीचे क्या एक्ट करेगा, यहाँ पे m minus m dash into g act करेगा। तो फिर से हमारी इक्वेशन क्या आ जाएगी, F minus m minus m dash into g is equals to m minus m dash into twice of a, क्योंकि acceleration क्या है, ट्वाइस ऑफ ए है। तो अब इसे क्या करना है, हमें सॉल्व करना है और एम डैश की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ से F is equals to क्या हो जाएगा हमारा, m minus m dash into two a, और क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और आ जाएगा m माइनस एम डैश और ये आ जाएगा g। अब m माइनस एम डैश को हम कॉमन ले सकते हैं, तो m माइनस एम डैश को कॉमन ले लेंगे, इन ब्रैकेट क्या आ जाएगा हमारा g plus twice of a। अब क्या करना है हमें, f की वैल्यू जो है वो आ, हमें सब्सटीट्यूट करनी है। तो f की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, जो हमने पार्ट ए में कैलकुलेट की थी, F is equals to m a plus m g. तो इस F के बदले हम m a plus m g substitute कर सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा m a plus m g is equals to आ जाएगा m माइनस एम डैश और यहाँ पे और क्या है, g plus twice of a। अब देखिए सब कुछ मास के टर्म्स में है तो हम क्या करेंगे, इसे कैलकुलेट कर लेंगे। हमें किसकी वैल्यू चाहिए, एम डैश की वैल्यू चाहिए है, तो एम डैश को हम क्या करेंगे, अकेला करेंगे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। एम डैश की वैल्यू हमें चाहिए है तो m minus m dash is equals to ये m a plus m g है, तो ये रहेगा m a plus m g divided by क्या आ जाएगा हमारा जी प्लस टू ए। तो ये आ गया हमारा जी प्लस टू ए। अब क्योंकि हमें एम डैश की वैल्यू चाहिए है तो हम क्या लिख सकते हैं, m dash is equals to m minus m a plus g और divided by g plus two a लिख सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, m minus m in bracket a plus g divided by g plus twice of a है।
तो इस इक्वेशन को अगर हम सॉल्व कर लेते हैं तो हमारे पास m डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, m dash is equals to आ जाएगा m a divided by g plus two a. तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाता है, ऑप्शन सी, और ऑप्शन डी रॉन्ग हो जाएगा। And hence the final answer for the given question is option A and option C. Hope you understood it well. Best of luck.